नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, एक तरफ राजस्थान सरकार, केंद्र सरकार की एक योजना है अग्निवीर या यूँ कहें अग्निपथ, जिसका विरोध कर रहे हैं कि नहीं ये तो प्राइवेटलाइजेशन हो रहा है और इसमें जो है अस्थायी जॉब मिलेगी, स्थायी जॉब नहीं मिलेगी। दूसरी तरफ राजस्थान सरकार खुद अस्थायी से भी अस्थायी जॉब्स की ओर जो है अब चल पड़ी है, क्योंकि जो राजस्थान सरकार के हायर एजुकेशन के जो कॉलेजेस हैं, सामान्य शिक्षा के, उच्च शिक्षा के, उनमें अब जो है सोसाइटी फार्मूला वैसे पहले भी लागू है, लेकिन अब और बड़े स्तर पे लागू किया जाएगा। और विशेषकर ऐसे कॉलेजेस जो छोटे उपखंड या जो तहसील मुख्यालयों पर खुले हुए हैं, उनमें ये जो फार्मूला है वो अब बढ़ चढ़कर लागू किया जाएगा। देखिए, अब इसका जो एक तरीके से नुकसान है वो न केवल अभ्यर्थियों को जो कॉलेज लेक्चरर की योग्यता रखते हैं, बल्कि उसके साथ साथ विद्यार्थियों को भी है। ऑल ओवर देखें तो आने वाले फ्यूचर जो है इंडिया के उसको भी है, क्योंकि एक तरफ एक अच्छी सैलरी वाला योग्यताधारी, चाहे वो एकेडमिक रिकॉर्ड से बने, चाहे एक भर्ती के माध्यम से बने, उसकी एक योग्यता, उसका एक अलग कंपटीशन रहता है और उसके बेसिस पे वो आता है। और दूसरी तरफ ऐसे अभ्यर्थी होंगे जहाँ कंपटीशन ये चलेगा कि सैलरी कम कौन ले रहा है, जहाँ कंपटीशन ये चलेगा कि भाई भतीजावाद में फिट कौन बैठ रहा है। देखिए, न बजट न फैकल्टी विधायकों को खुश करने के लिए कॉलेजेस खोल दिए, लेकिन अब उन्हें जो है फेल सोसाइटी फार्मूले से चलाया जाएगा। अब ये फेल कब हुआ? इंजीनियरिंग कॉलेजेस जो हैं अपने ऑल ओवर राजस्थान, उनमें ये फार्मूला फेल हुआ। राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेजों के संचालन में फेल रहे सोसाइटी फार्मूले को राज्य सरकार अब सामान्य शिक्षा कॉलेज में संचालन में लागू करने जा रही है। उच्च शिक्षा विभाग ने राज्य के नए कॉलेजों को सोसाइटी के अधीन चलाने का निर्णय लिया है। अब इसमें अच्छी बात यह है कि जो पुराने कॉलेजेस हैं, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हैं या जो सेकंड डिस्ट्रिक्ट, जैसे अपने बाड़मेर में देखें तो बालोतरा देख लीजिए, और जो अलग अलग ज़िले हैं जिनमें सेकंड हाईएस्ट जो है, जैसे जैसलमेर में पोकरण हो गया, तो इनमें जो कॉलेजेस खुले हुए हैं, चाहे वो बॉयज़ हैं चाहे गर्ल्स हैं, तो उसमें तो ये लागू फ़िलहाल नहीं होगा। लेकिन जो नए नए कॉलेजेस हैं, जो जैसे अपने बाड़मेर में देखें तो लगभग सत्रह कॉलेजेस हैं, और इसी प्रकार जो छोटे छोटे उपखंड या तहसील मुख्यालय पर जो नए नए कॉलेजेस खुले हैं वो सारे अब इन सोसाइटी के अधीन चलेंगे। अब देखिए, सरकार ने विधायकों को खुश करने के लिए तीन बजट में दो सौ नौ कॉलेज खोलने की घोषणा की, जिसमें सत्तासी कॉलेजों की सूची जारी कर दी। अब इन कॉलेजों को जो है चलाने के लिए सरकार के पास बजट ही नहीं है। एक वर्ष पहले शुरू किए गए कॉलेजेस में अब तक फैकल्टी नहीं लगाई गई। अब देखिए, सत्तासी कॉलेजेस हैं तो लगभग आप एक हज़ार पद मान के चलिए, क्योंकि मिनिमम अगर दस पद भी मानते हैं तो आठ सौ सत्तर पद ऐसे हो जाते हैं। छोटा मोटा और एक सौ पद जोड़ दें तो लगभग एक हज़ार पद जो है वो सोसाइटी के अधीन चले जाएंगे। अब देखिए, कोई भी पद सोसाइटी के अधीन जाता है, इसका सीधा मतलब ये है कि आरपीएससी जो कॉलेज लेक्चरर असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट होती है, वैकेंसीज आती हैं, उसमें कोई चयनित व्यक्ति उस कॉलेज में नहीं लग सकता। प्लस जो अपनी गेस्ट फैकल्टी के लिए शुरू की गई Vidya Sambal Yojana है, इसमें भी लगा कोई व्यक्ति उन सोसाइटी में जाके सेवा नहीं दे सकता। तो इसका सीधा मतलब ये है कि किसी भी कंपटीशन के द्वारा चयनित व्यक्ति वहाँ नहीं जाएगा। जैसे आपको पता है आरपीएससी एग्जाम कंडक्ट कराती है तो एक कंपटीशन हुआ, उसमें से चयनित हुआ व्यक्ति वहाँ जाता है। Vidya Sambal Yojana में एकेडमिक रिकॉर्ड देखा जाता है कि किसने कौन सी क्लास में कितने परसेंटेज स्कोर किए हैं और उस बेसिस पे उसको जो है हायर जो योग्यता है एकेडमिक पूरा वो लिस्ट बनती है, उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट किया जाता है। ये भी एक कंपटीशन हुआ, लेकिन सोसाइटी में कोई कंपटीशन नहीं होता। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे निजी जो महाविद्यालय हैं, जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं, उनमें होता है। अब देखिए ऐसे में सरकार जो है उसका एक दोहरा रवैया भी मैं समझता हूँ कि सामने आया है। एक और केंद्र सरकार की योजना जो है अस्थायी फौजियों को लेकर उसका विरोध हो रहा है। दूसरी तरफ अस्थायी से भी एक स्तर नीचे का जो अस्थायी है, मतलब कॉलेज सरकारी है लेकिन वो प्राइवेट हाथों में दे देना, उसकी ओर अब जो है राजस्थान सरकार बढ़ चुकी है। और आपको पता है कि मैंने एक पिछले बहुत पहले एक वीडियो में बताया था कि 2004 में ये योजना शुरू की गई थी सोसाइटी के जरिए कॉलेजेस चलाने की, जो कि इंजीनियरिंग कॉलेजेस में नहीं चल पाई, फेल हो गई और इसका नतीजा ये हुआ कि वो योजना वापस लेनी पड़ी और सरकार खुद अब कॉलेजेस को चला रही है। लेकिन अब यही एक फेल जो योजना है, या मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही एक निम्न स्तरीय एक योजना जो है सरकार की, कि उनको सोसाइटी भी दे दो और अपने हाथों में कमान मत रखो, एक तरीके से ठेके पर दे दो, तो वो वाली बात अब जो है हायर एजुकेशन के जो कॉलेजेस है उस पर लागू की जा रही है। अब देखिए बदलाव के कुछ नुकसान मैंने आपको बता दिए, कुछ और देखते हैं। सोसाइटी कॉलेज में फैकल्टी जो लगाई जाएगी उनको बहुत कम वेतन पे लगाया जाएगा। ऐसे में अब इन कॉलेजेस में सरकारी शिक्षक नहीं लग पाएंगे। भविष्य में आरपीएससी की ओर से आयोजित होने वाली कॉलेज लेक्चरर भर्ती भी इन पदों पे नहीं होगी। तो ये तो मैंने बता ही दिया। Vidya Sambal वाले भी इस पे नहीं लग पाएंगे क्योंकि वो ओरिजिनली सरकार के द्वारा संचालित कॉलेजेस में लगते हैं। एक और मैं आपको महत्वपूर्ण फैक्ट यहाँ पे बताने जाऊँ तो इसका सीधा सा तात्पर्य ये है कि जो गेस्ट फैकल्टीज़ होते हैं उनको forty five thousand per month salary मिलती है और जो परमानेंट फैकल्टी होते हैं आरपीएससी एग्जाम के माध्यम से उनको eighty five thousand something salary मिलती है और कटकुटा के पैंसठ हज़ार उनके हाथ में आते हैं, भत्ते वगैरह सब मिला के एटी फाइव थाउजेंड होती है। तो अब सीधा सा तात्पर्य ये है कि एटी फाइव भी नहीं मिलेंगे, फोर्टी फाइव भी नहीं मिलेंगे, यहाँ मिलेंगे केवल और केवल पंद्रह हज़ार, और वो पंद्रह हज़ार भी मैक्सिमम है। मतलब उसमें ये नहीं देखा जाएगा कि आपकी योग्यता जितनी ज़्यादा है, आप जितने अच्छे अंकों से ऑल ओवर अपने tenth, twelfth, graduation, post graduation, NET, SET, PhD वगैरह में उत्तीर्ण हुए, वो नहीं देखा जाएगा। यहाँ ये देखा जाएगा कि आप पैसे कितने कम ले रहे हो। और उसके अलावा सेकंड ये देखा जाएगा कि आपकी जान पहचान कितनी है, आप वो मारवाड़ी में कहते हैं ना हाँ जी और जीसा वाली नौकरी जो है वो आप कितनी कर पाते हो, तो वो यहाँ पर इसमें जो है काम में लिया जाएगा। तो एक तरीके से भाई भतीजावाद, और दूसरा एक योग्य योग्यताधारी व्यक्ति को बहुत कम से कम पैसों में रख के उसका शोषण करना आर्थिक रूप से, ये यहाँ पे प्रमुख रूप से चलेगा। अब आप सोचो कोई लेक्चरर जो पैंतालीस हज़ार वाली योग्यता रखता है या पिचासी हज़ार वाली रखता है, उसको अगर कोई पंद्रह हज़ार में रखेगा तो वो लेक्चरर कैसी ड्यूटी निभाएगा। और सेकंड ये है कि अगर वो एक शिक्षक के साथ।
इतना शोषण कर सकते हैं तो एक विद्यार्थी के साथ तो डेफिनेटली किया ही जा सकता है। और इस बेसिस पे देखें तो विद्यार्थियों को भी वो उच्च शिक्षा नहीं मिलेगी जिसके वो हकदार होंगे। तो फिर ये जो सरकारी कॉलेजेस होंगे वो एक तरीके से प्राइवेट कॉलेज की तरह काम करेंगे। जहाँ मैंने आपको कई बार बताया भी है कि किसी भी अभ्यर्थी की योग्यता और उसकी जो डिग्री वगैरह है, नेट सेट जो भी है, पीएचडी वगैरह, उसको उठाकर कॉलेज में ले आते हैं और कहते हैं उसको भाई आपको पाँच हज़ार रुपये प्रति माह जो है वो किराया दे देंगे और इस बहाने आपका एक्सपीरियंस जुड़ता रहेगा। तो ये एक्सपीरियंस वाला जो खेल है वो यहाँ भी अब चलेगा और मैं समझता हूँ कि ये न केवल शिक्षकों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, बल्कि भारत के भविष्य के लिए जो है बहुत ही ख़राब बात है। अब देखिए, सोसाइटी फ़ीस तय करेगी लेकिन छात्रों से अधिक फ़ीस नहीं ली, ली जाएगी कि उनके पास ऑप्शंस रहेंगे, लेकिन एक बेरोज़गार के पास यहाँ लगने के अलावा मेरे हिसाब से शायद ही कोई ऑप्शन होगा। कॉलेज संचालित करने के लिए 40 लाख रुपए प्रति महीने के बजट की ज़रूरत होती है और अब ये 40 लाख तो हर महीने खर्च नहीं करेंगे, ये सीधी सी बात है। अब देखिए, कम फीस होने और कम वेतन पर फैकल्टी लगने से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से समझौता होगा। जैसे मैंने बताया, एक 45,000 लेने वाले की जो जवाबदेही है अपने बच्चों के प्रति, विद्यार्थियों के प्रति, वो 15,000 वाले की कभी भी नहीं होने वाली है। और सरकार को तो खैर बजट का फ़ायदा है, लेकिन भारत को अपने भविष्य का इसमें बहुत बड़ा घाटा है। अभी देखना इसमें दिलचस्प ये होगा कि जो नए कॉलेजेस हैं वो सारे इसमें लेते हैं। ये फ़िलहाल तो जो 209 थे उसमें से जो सत्तासी कॉलेजेस जो हैं उनकी जो है वो सूचियाँ जारी कर दी है। That means कि एडमिशन वगैरह जो है वो लगभग आरंभ कर दिए हैं। इसका मतलब ये कि सत्तासी कॉलेज तो गए, अब बाकी वाले भी क्या इसमें जाएंगे और कितनी जल्दी सरकार को ये समझ में आता है कि इंजीनियरिंग कॉलेज में अगर ये योजना नहीं चल पाई तो सामान्य जो शिक्षा है उस शिक्षा उसमें भी नहीं चल पाएगी। तो ये सरकार को सोचना होगा। और यही कुछ एक अपडेट है अपनी गेस्ट फैकल्टी या यूँ कहें असिस्टेंट प्रोफेसर को लेके। तो दोनों ही घाटे में हैं, स्थायी जो असिस्टेंट प्रोफेसर या यूँ कहें कॉलेज लेक्चरर बनने वाले हैं वो भी, और अस्थायी जो है विद्या संबल के अंतर्गत वो भी इसमें नुकसान में है, क्योंकि ऐसा करके उनके पद जो है वो कम होते चले जाएंगे, पद समाप्त होते चले जाएंगे। अब देखना होगा कि सरकार को ये चीज़ें कब समझ आती है और कब इस योजना को वो वापस लेती है। और इसके अलावा जो भी अपडेट्स आएंगी तो मैं आप तक पहुँचा दूंगा वीडियोज़ या फिर कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। और जल्द ही अपने जो थर्ड पेपर है जनरल स्टडीज ऑफ राजस्थान, उसका जो अपने राजनीति वाला पोर्शन है वो मैं जो करा रहा था, थोड़े दिन जो गैप रह गया उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा आपसे। तो उस संबंध में जल्द ही उच्च न्यायालय वगैरह के महत्वपूर्ण बिंदु हम लोग पढ़ेंगे। और तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।